Ghost Story. चलो भैया आ जाओ, Ghost Story सुनाते हैं आज, बहुत दिन हो गए तुम लोगों को, आ जाओ। और क्या जीना बेहाल कर रखा है तुम लोगों ने। Ghost Story, Ghost Story, आ जाओ। तैयार हो फिर? हाँ आराम से रिलैक्स, डरना मत। अभी बोल रहा हूं भैया, जिसको डर लगता है please switch off the button, गायब हो जाओ, खाना वाना खाओ, काहेगी Ghost Story में घुस रहे हो। रियल वाली सुननी है कि फिर प्रैंक वाली? रियल वाली सर, आ जाओ आ जाओ। हाँ लाइट वाइट जला लेना, क्योंकि अभी बोलते रहा हूँ सबसे पहले स्टार्टिंग में ही, तो अकेला नहीं सुन रहा, तेरे साथ तेरे कमरे में बैठा कोई और भी सुन रहा है। ये चीज़ें हमें दिखाई नहीं देती, होती हैं, और ये हमें तब तक नहीं छेड़ती जब तक हम उन्हें उत्साह, क्या बोलते हैं, उकसाते नहीं। समझ में आया? तो प्लीज़ लाइट वाइट जला के सुनिए, क्योंकि और भी लोग सुन रहे हैं। रियल, ठीक है, हाँ तैयार हो? तो हुआ कुछ यूं, ध्यान सुनना, पहले प्लॉट समझा दूं। हम्म। एक आउटर में घर था, ध्यान सुनना, आउटर में घर था। कुछ लोग होते हैं ना, कई बार घर हम कहीं पे बाहर ले लेते हैं या कहीं पे बाहर रहते हैं, तो उनको ट्रैवलिंग इतनी ज़्यादा अवॉइड नहीं करती, या फिर वो इतने ज़्यादा नहीं उससे घबराते। तो वो आउटर में घर था, ध्यान सुनिएगा प्लीज़। हम्म, मतलब ऐसी कोई शहर से एक रोड आ रही है घर की तरफ, और बाकी शहर जो है वो काफ़ी दूर है, मतलब पाँच दस किलोमीटर, और उसके आसपास उनके कोई रहता नहीं है, उनके आसपास कोई रहता नहीं है। और परिवार में जो है <clears throat> वही मॉम डैड ब्रदर सिस्टर, छोटा सा परिवार, हाँ ठीक है। हम्म। तो जो ये भाई था ना, इसने सबसे पहले वो एक्टिविटी नोट की। तो इसने क्या नोट किया वो समझा रहा हूं मैं। ये देख रहा था कि इसकी जो बहन है, ठीक है, ये देख रहा था कि इसकी जो बहन है वो काफी दिनों से ट्यूशन पे जाती है, ऑब्वियसली क्लास खत्म होने के बाद में या फिर स्कूल खत्म होने के बाद में घर पे आई, उसके बाद में ट्यूशन पे चली गई। तो ट्यूशन से आना थोड़ा लेट हो जाता है दोनों ही कारण से, एक तो स्कूल सर हमारा लेट चलता है, दूसरा हम शहर से, मतलब ये परिवार शहर से दूर रह रहा है। तो क्या हो रहा है कि सर वापस जाना, फिर वहाँ पढ़ाई करनी, फिर आना, तो it's, it's take time, मतलब इसमें टाइम लगता है। और ये जो भाई था ये इससे छोटा था, समझ पा रहे हो, सुनते जाओ आराम आराम से। भाई जो है वो सिस्टर से छोटा है, इनफैक्ट काफी छोटा है, मतलब आप ऐसे समझो कि ये अगर टेंथ में है तो ये अभी फिफ्थ सिक्स्थ में ही है, चार पांच साल का गैप है। तो ये ट्यूशन के लिए और ये अभी घर पे ही बैठ के पढ़ रहा है, नॉर्मल होमवर्क होता है जो ये करता है। अब धीरे धीरे इसने अपनी बहन के बिहेवियर में परिवर्तन देखने स्टार्ट किए। हाँ समझ में आया? परिवर्तन मतलब वैसे तो छोटा बच्चा ही था, बट दिख जाता ना बिहेवियर में कि हाँ यार अब ये चीज ये ऐसे नहीं करनी चाहिए थी इसको, बट बोले कोई बात नहीं, ठीक है कोई बात नहीं, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, कोई बात नहीं, मतलब छोटा बच्चा है तो वो इग्नोर कब तक करेगा। फिर धीरे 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 दिन बीतते गए और वो जो मतलब बोलते ना इनिशियल सिम्टम्स या फिर इनिशियल बिहेवियर वो इतने ज्यादा बढ़ गए कि अब पहले ऐसा होता था दिन में एक बार कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ या तीन चार दिन में एक बार हुआ या दस दिन में एक बार हुआ। अब क्या होने लगा था, रेगुलरली वो इंसिडेंट होने लगे थे, जैसे कि ठीक है, जैसे कि ये अपने आप से बातें कर रही है, ठीक है, फिर उसके अलावा और जो इनका जो आउटर एरिया में घर है, ठीक है, रात को निकल जा रही है, फिर वापस अकेले ही रात को वापस आके सो जा रही है, समझ पा रहे हो। ये सब एक्टिविटीज इस भाई ने अपनी बहन में देखने स्टार्ट किए, ठीक है। तो अब इसकी इतनी हिम्मत हुई नहीं कि ये बात अपने पेरेंट्स को बता पाई, या बताऊं तो किस सेंस में बताऊं क्योंकि इसकी उम्र कम थी। एक दिन की बात, जब मतलब वो बताने लायक मतलब इतनी तगड़ी एक्टिविटी हुई कि जिससे ये हिल गया पूरी अच्छे से। हुआ क्या, <clears throat> इसकी सिस्टर का आने का ट्यूशन से वक्त हो रहा था, ध्यान सुनना। और ये क्या देखता है, ये क्या देखता है, मतलब खिड़की से पेरेंट्स मतलब मॉम या डैड ने किसी ने कुछ नहीं देखा, ये देखता है कि उसकी जो बहन है ना वो नॉर्मल सड़क पे चलती हुई नहीं आ रही है, ऊपर हवा में उड़ती हुई आ रही है, और ड्रेस कॉस्ट्यूम सब बदले हुए हैं। बस हाँ शक्ल मैच कर पा रहा है, हाइट और वो डायमेंशंस देख पा रहा है कि ये बहन ही है, बट चलने वलने का कोई प्रोग्राम नहीं है, मतलब अब की बार अलग ही एंगल से। और जैसे ही वो अपने गेट पे आ रही है यहां पर एंट्री में, तब नॉर्मल हो जा रही है वापस। नॉर्मल मतलब वापस उसी रूप में जो पुराने कपड़े थे और वही अचानक से हो गए और वापस घर के अंदर आ गई, ठीक है। अब ये बात उसने दो तीन दिन तक लगातार नोटिस की, समझ पा रहे हो, ये दो तीन दिन तक उसने लगातार नोटिस की, यही काम चल रहा था, उड़ के आना और अलग अलग एक्टिविटीज। अब क्या हुआ, एक दिन जब वो वापस से नोटिस करा, उसको पता था कि अब सिस्टर का या बहन का आने का टाइम हो गया ट्यूशन से, तो वो देख रहा है कि भैया उड़ती हुई वापस। अब की बार सिस्टर ने इसको देख लिया देखते हुए, समझ पा रहे हो? अब की बार जो है वो सिस्टर ने इसको देख लिया, ये देखते हुए कि इसने मुझे देख लिया है, ये मेरा असली रूप जान गया है और जो भी पैरानॉर्मल एक्टिविटी मेरे साथ हो रही है या फिर मैं कर रही हूं वो इसने देख लिया है, ठीक है। बस अब सिस्टर का अपने भाई पे अटैक, अटैक कैसे? नॉर्मल, क्योंकि उसने पेरेंट्स को तो बताया नहीं है, तो उसने समझाने की कोशिश की, बोले देख किसी को कुछ मत बताना, तेरे साथ कुछ नहीं करूंगी, ठीक है। बेसिकली ये पूरा घर जो है ये पैरानॉर्मल एक्टिविटी से घिरा हुआ है, कुछ ऐसे लोग हैं जो, जो यहाँ पर रहते थे, ठीक है, जो किसी कारणवश अब यहाँ नहीं रह पा रहे हैं, तो उनकी कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ अभी भी घूम रही हैं, तो वो चाहती हैं कि वापस से इस घर पे कब्जा हो जाए और हम लोग यहाँ से मूव आउट कर जाएं, तो इस काम में मैं उनकी मदद करूंगी। ये उसने अपने भाई को समझाने की कोशिश की, जो कि बहुत छोटा था, जो कि बहुत छोटा था, समझ नहीं पाया। उसने जाकर ये बात अपने मम्मी पापा को बता दी, उसके मम्मी पापा ने विश्वास नहीं किया, बोले कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो तो नॉर्मल है, सही है, ठीक है। ऑल्दो थोड़े बहुत चेंजेस उनको दिख रहे थे, बट हो सकता है बोले स्ट्रेस में है या फिर <clears throat> पढ़ाई करके आ रही है, ठीक है, ये चेंजेस। जब उसने बताया, तो अब की बार जब उसने बताया तब पूरा परिवार पे उसने एक साथ हमला कर दिया, ठीक है। और ये जो कहानी है, हमला किया मतलब कि अब बोलेगी इन सबको लाइन में लगाते हैं और इनकी मतलब इनको घर से बाहर भेज देते हैं या फिर अल्टीमेटली इनको मार ही देते हैं ताकि ये यहाँ पे कभी रहे ही नहीं, ठीक है। तो जब अटैक किया, जब अटैक किया तो बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट आप ऐसे समझ सकते हो, बाय डिफॉल्ट या फिर कुछ लोग घर के आगे से गुजर रहे होंगे या कुछ समझदार लोग गुजर रहे होंगे, तो उन्होंने घर के अंदर वही अटैक वटैक चल रहा था या फिर वो चीज़ें फेंक रही थी, तो बाकी के लोग भी घर के बाहर इकट्ठे हो गए, ठीक है। बाकी के घर के लोग भी घर के बाहर इकट्ठे हो गए जिन्होंने ये सब चीज़ें अंदर होते हुए सुनाई दी, दी दिखाई दी। तो पहले तो वही नॉर्मल जो हम पूछते हैं कि भैया सब ठीक है क्या, फिर वो भी अंदर आ गए, समझ पा रहे हो। तो उन्होंने देखा कि एक लड़की पूरा अलमीरा चकते हुए, मतलब अलमीरा समझ रहे हो, बहुत भारी छोटी सी लड़की टेंथ क्लास की, वो तीनों अपने माँ बाप और भाई को लिटा रखा और उस पर वो फेंकने वाली है बस, इतने में वो वहां खड़े हैं। अब सुनना जरा लास्ट स्टेप, उनमें से था एक पंडित जी, ठीक है, पंडित जी पूजा वूजा करके आए होंगे, कुछ गंगा जल वगैरह उनके पास होगा। उस मोमेंट पे उन्होंने गंगा जल फेंका, उसके अंदर की आत्मा निकाली और उसको शांत किया, ठीक है। फिर वहां पे हवन ववन हुए, उनकी आत्माओं को भगाया गया, उनको भी रिक्वेस्ट की गई कि आप इस घर को खाली कर दीजिए, ठीक है। हाँ, ये कोई रियल इंसिडेंट नहीं है, ये पुराने टाइम पे जब हम लोग पढ़ते थे या देखते थे ये सब, आप बीती करके आता था एक चैनल नाटक, उसमें ये कहानी सुनाई गई थी, ठीक है। हाँ, तो ये मत सोचना कि सर ये कहाँ हुआ, कौन लोग हैं, कुछ नहीं, चैनल पे दिखाई गई थी। बट हाँ, वो लोग ये क्लेम करते थे जो ये दिखाते हैं, बहुत पुराना चैनल है, बहुत पुराना नाटक है आप बीती करके, तो वो लोग ये क्लेम करते थे कि हाँ these are real life influenced, मतलब ये सब घटनाएं कहीं ना कहीं हुई है, हम सिर्फ इसको नाटकीय रूप से दिखा रहे हैं, ठीक है। हाँ ठीक है।
मसाला कुछ नहीं है, जो मुझे मैंने देखा वो एज it सुना दी। अब इतना टाइम है नहीं कि मैं इसमें मसाला डालूं, तुम्हारे लिए मसाला तैयार करूं, सही है, ठीक है। हाँ बड़ा ध्यान रखिएगा प्लीज, किसी की भी एक्टिविटी आपको प्लस माइनस होती हुई दिखाई दे, उसके चाल चलन पे ध्यान रखो, पैर वैर सीधे हैं कि नहीं, ठीक है। <laughs> अबे कुछ नहीं, आराम से पढ़ो। ये तुम स्टोरियां सुन लेते हो, फिर रात को तुम्हें बस कुछ नहीं, मेरा बहाना लेता लेना होता है। बोले सर आज रात को तीन बजे तक नहीं पढ़ूंगा। क्यों? बोले सर आपने वो स्टोरी सुना दी, अब <laughs> हम, हम हमारी स्टोरी ना बन जाए, हम किसी को ना सुनाने लग जाए, इसलिए हम तो सो जा रहे हैं, ठीक है। आराम से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। Thank you so much, love you all. बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी, पढ़ के आइएगा प्लीज, जो भी बताया, जो होमवर्क दिया वो कर लेना, ठीक है। Thank you.